हेलो एवरीवन, मेरा नाम Najeeb Khan है। ट्रांसफ़र ऑफ Property Act 1882 की जो हम लोगों की सीरीज़ चल रही थी उसमें जो हमारी चौथी वीडियो थी, जो चौथा लेक्चर था, उसी के कंटिन्यूएशन में ये वीडियो है। हम लोगों का इंटरप्रिटेशन का क्लॉज चल रहा था, हम लोगों ने कई एक्सप्रेशन और टर्म्स के बारे में जान लिया था। आज की इस वीडियो में हम लोग एक्शनेबल क्लेम के बारे में जानेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये एक्शनेबल क्लेम का टॉपिक है टीपीए के अंदर। हालाँकि इंटरप्रिटेशन क्लॉज जो सेक्शन 3 है टीपीए का, इसके अंदर जितनी भी चीज़ें डिफाइन करी गई हैं वो सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, उन सबसे क्वेश्चन पूछा जाता है। बट उनमें भी इमूवेबल प्रॉपर्टी का टॉपिक, एक्शनेबल क्लेम का टॉपिक और आगे अभी हम लोग नोटिस पढ़ेंगे, नोटिस का टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग जानेंगे एक्शनेबल क्लेम के बारे में कि एक्शनेबल क्लेम असल में होता क्या है। सरल से शब्दों में समझने की कोशिश करेंगे। एक्शनेबल क्लेम, जैसा नाम सही समझ में आ रहा है, ऐसा कोई दावा जिसके लिए आप, आप एक्शन ले। हम लोग आमतौर पे एक्शन कब लेते हैं? एक्शन लेने के मतलब क्या होता है? जैसे हम लोग कहते हैं कि तुमने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया, हम लोग कब इस्तेमाल करते हैं? जब कोई चीज हमारा नुकसान हुआ हो तो हम उसके लिए एक्शन लेते हैं। अब जब लीगल फील्ड में इसका इस्तेमाल होगा एक्शन का, तो इसका क्या मतलब होगा? जाहिर सी बात है कि कोर्ट में जाके एक्शन लेना किसी के खिलाफ। तो एक्शनेबल क्लेम यानी ऐसा कोई दावा हो आपका जिसके लिए आप एक्शन ले सकते हो, वो एक्शनेबल हो, आप एक्शन ले सकते हैं। अब हम लोग सेक्शन 3 के अंदर इसकी मीनिंग को पढ़ेंगे तो हम लोगों को चीजें क्लियर होने लगेंगी। देखिए सेक्शन 3 जो है डिफाइन करता है द टर्म एक्शनेबल क्लेम। ये कहता है that actionable claim means a claim. Actionable claim जो है एक क्लेम है, एक्शनेबल क्लेम जो है एक दावा है। मतलब जैसे हम कह रहे हैं कि हम दावा करते हैं कि आपके पास मेरा पचास हजार रुपए है, हम दावा कर रहे हैं। तो actionable claim means a claim to unsecured debt. ये कह रहा है कि एक्शनेबल क्लेम जो है वो एक दावा है किसी अनसिक्योर्ड डेट को लेकर। डेट मतलब बकाया, उधार, लोन जो बाकी है, और to any beneficial interest in movable property. ये कह रहा है एक्शनेबल क्लेम जो है वो एक क्लेम है किसी अनसिक्योर्ड डेट को लेके। अनसिक्योर्ड डेट क्या होती है पहले हम लोग ये समझ लेते हैं। देखिए, अगर कोई प्रॉपर्टी हमने आपके पास रखी और आपसे कुछ पैसा ले लिया, ठीक है, जो आपका पैसा आया मेरे पास, ये पैसा क्या होगा? सिक्योर होगा। क्यों? क्योंकि हमने तो आपके पास कोई प्रॉपर्टी रखवाई हुई है ऑलरेडी। हमने अपनी घड़ी आपके पास रखवा दी, आपसे कुछ पैसा ले लिया, आपका पैसा क्या है? सिक्योर है, क्योंकि मेरी घड़ी आपके पास है। अगर हमने पैसा नहीं दिया आप घड़ी रख लेंगे।
उसी तरीके से ये मूवेबल प्रॉपर्टी को लेके भी सिक्योर किया जा सकता है, इमूवेबल प्रॉपर्टी को लेके भी सिक्योर किया जा सकता है। अगर हम मूवेबल प्रॉपर्टी को रख के सिक्योर करेंगे, मतलब हमने आपको मूवेबल प्रॉपर्टी दिया और आपसे पैसा ले लिया, तो ये प्लेज का केस हो सकता है, हाइपोथिकेशन हो सकता है। और अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी, अचल संपत्ति रख के कुछ पैसा लिया है, तो ये क्या हो जाएगा, मॉर्गेज, जिसको हिंदी में कहते हैं बंधक। तो ये एक्शनेबल क्लेम नहीं है भाई, इसमें क्या एक्शनेबल क्लेम होगा? आपका तो पैसा ऑलरेडी सिक्योर है, क्या आप एक्शन लेने जाएँगे? हो सकता है हमारी घड़ी जो है आपके जो आपने पैसा दिया हुआ है उससे ज्यादा की हो, आप तो कहेंगे अच्छा है ले जा पैसा, घड़ी मिल गई इतनी अच्छी, या हो जाए ले जा पैसा, हमें इतनी बड़ी प्रॉपर्टी मिल गई, तब क्या करेंगे आप एक्शनेबल लेके? एक्शनेबल क्लेम तो उस अनसिक्योर्ड डेट के लिए होगा जो पैसा कहीं से सिक्योर ही नहीं है। मान लीजिए कि हम आपके घर में रह रहे हैं एज अ टीनेंट, भाई मेरे पास अधिकार है उस घर में रहने का, आप निकाल भी नहीं सकते बिना कोर्ट की कार्रवाई करें। आपका किराया दे नहीं दे रहे हम, आप लैंडलॉर्ड है, हम आपके किराएदार हैं, हम आपका किराया नहीं दे रहे, आज 9 तारीख हो गई दिसंबर की, किराया नहीं दे रहे, क्या करेंगे आप? कहीं से कहां से सिक्योर है आपका पैसा बताइए, कहां से आपका पैसा सिक्योर है? निकालने, निकाल भी ना पाएंगे आप हमें, उसके लिए भी आपको कोर्ट का, कोर्ट से जाके एक्शन लेना पड़ेगा हमारे खिलाफ, लीगल कार्रवाई करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आपका पैसा कहां से सिक्योर होगा, तो वो क्या हो जाएगा? तो एक तरीके से मान लीजिए आप हमारे एम्प्लॉयर हैं, हम एम्प्लॉय हैं, आपने पैसा हमें नहीं दिया, आज 9 तारीख हो गई, हम क्या करेंगे? हमारा पैसा तो कहीं से सिक्योर ही नहीं है। उसी तरीके से मान लीजिए कि हमने आपको पचास हजार रुपए दिया, अब आपसे वसूलना है, कोई रिकॉर्ड नहीं, कुछ नहीं, बस एक जगह एक कागज में लिखा हुआ, पैसा तो सिक्योर नहीं है। आपने बात कही है, लिखी है, कागज में लिखा है, सब कुछ है, लेकिन सिक्योर तो नहीं है कि अगर इनकेस आप नहीं देते हैं, टालते हैं, या आपके पास पैसा ही नहीं है, तो हमारा पैसा तो नहीं सेफ है ना। बात आप समझ रहे हैं, तो सिक्योर तो नहीं है ना, वो तो अनसिक्योर हो गया पैसा। इसी तरह के बहुत से केसेस हो सकते हैं। आपके साथ हमने कोई सौदा किया, आपको हमने कहा लीजिए लीजिए हम आपको पैसा दे रहे हैं, ये चीज़ है, ये सेल हम आपसे करेंगे, सेल ही पूरी सेट असाइड कर हो गई कोर्ट द्वारा कि ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट ही वॉइड है, अब पैसा हमारा आपके पास फंस गया, पैसा कहीं से सेव ही नहीं ना। आप इमेजिन करिए, आपसे हमने गाड़ी खरीदी, आपसे गाड़ी खरीदी, हमने कहा भाई हम आपको पेमेंट करे दे रहे हैं, आपने कहा ठीक है, हमने पेमेंट कर दिया। अब गाड़ी आप ही के कब्जे में है, अभी अभी आपके गोदाउन में या आपके गैरेज में खड़ी हुई है, अब गाड़ी आपसे लेना, अब हमारा पैसा भी आपके पास चला गया, गाड़ी भी आप ही के पास है, अब हम कुछ नहीं कर सकते, अनसिक्योर हो गया। तो ये क्या हो जाएगा, ये एक्शनेबल क्लेम हो जाएगा। तो ये कह रहा है actionable claim means a claim to a unsecured debt. तो इस तरीके की डेट जो बकाया, यहाँ पे बकाया का मतलब उधार नहीं हो सकता है, ऑब्लिगेशन भी हो सकता है कहीं पे पे करने का, तो कोई, कोई भी तरह का बकाया जो अनसिक्योर हो, और टू एनी बेनिफिशियल इंटरेस्ट, या आपका कोई बेनिफिशियल इंटरेस्ट हो in movable property not in the possession of the claimant. Beneficial interest को यहां पे हम लोग कह सकते हैं कि राइट टू पोजेस, पोजेशन का राइट, पोजेशन करने का अधिकार, उससे आपका बेनिफिशियल इंटरेस्ट जुड़ जाता है अगर आपका पोजेशन का राइट होता है, ठीक है। तो या तो एक्शनेबल क्लेम जो होगा वो अनसिक्योर्ड डेट को लेके होगा, और या कोई एनी बेनिफिशियल इंटरेस्ट जो होगा जो किसी मूवेबल प्रॉपर्टी में होगा, Not in the possession of the claimant. अब याद करिए जो हमने आपको एग्जांपल दिया, आपसे हमने गाड़ी खरीदी, गाड़ी का सौदा हो गया, आपको पैसा दे दिया, गाड़ी आपके गैरेज में खड़ी हुई है, अब फंसाए हुए हैं आप, पैसा भी नहीं वापस कर रहे हैं, गाड़ी भी नहीं मिल पा रही हमें, आप आजकल आजकल करें, अब हमारा पैसा तो फंस गया ना, हमारा पैसा कहाँ से सिक्योर है, गाड़ी भी आप ही के पास, पैसा भी आप ही के पास। चलो कम से कम गाड़ी होती हमारे पास, उसका कोई ट्रांसफर नहीं हुई होती, कुछ भी हो सकता है, लेकिन कम से कम गाड़ी तो थी, कुछ तो सिक्योरिटी थी, अब तो कुछ भी नहीं है। तो अब देखिए, और to any beneficial interest, beneficial interest हमने आपसे जब गाड़ी खरीदी, जैसी गाड़ी खरीदी, राइट टू पोजेस का अधिकार आ गया ना मेरे पास, उस गाड़ी को अपने पास रखने का। To any beneficial interest in movable property, गाड़ी क्या है, मूवेबल प्रॉपर्टी है, तो अगर कोई बेनिफिशियल इंटरेस्ट है मूवेबल प्रॉपर्टी में, not in the possession of the claimant, अब मैं दावा कर रहा हूं मेरे कब्जे में नहीं है वो, not in the possession of the claimant, claimant के कब्जे में नहीं है, विच द सिविल कोर्ट्स, जो सिविल कोर्ट रिकॉग्नाइज करता है, रिकॉग्नाइज करता है as a affording grounds for a relief. Civil court उसको पहचान रहा है कि हाँ भैया इन दोनों के बीच में सौदा हुआ है, इन्होंने गाड़ी खरीदी है और पैसा पे कर दिया, पैसा फंस गया है, सिविल कोर्ट इस चीज को रिकॉग्नाइज कर रहा है। अगर कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो सिविल कोर्ट वैलिड मानता ही नहीं, तो सिविल कोर्ट उसको रिकॉग्नाइज कर, रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रहा है। जब सिविल कोर्ट उसको रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रहा है तो वो किस तरीके का एक्शनेबल क्लेम बनेगा, फिर वो एक्शनेबल क्लेम नहीं बनेगा, फिर आप कैसे उसके लिए लीगल एक्शन लेंगे जब सिविल कोर्ट ही नहीं रिकॉग्नाइज कर रहा है। Possession of the claimant which the civil court recognize as affording grounds for relief. अब वो जो आपकी डेट थी, जो बकाया था या जो बेनिफिशियल इंटरेस्ट था, बी एग्जिस्टेंट, हो सकता है कि वो एग्जिस्ट कर रहा हो, मतलब ऑलरेडी ड्यू हो चुका हो, ठीक है, या अक्रूइंग हो, मतलब कि ड्यू है लेकिन देना फ्यूचर में है। जैसे मान लीजिए कि मंथली अलाउंस का केस है कि दस, हमने 10 जनवरी को, अभी दिसंबर चल रहा है, मान लीजिए कि हमें 10 जनवरी को कोई मंथली अलाउंस पे करना है किसी को, ठीक है, तो ये एक तरीके से अक्रूइंग है, लेकिन पेबल कब होगा, 10 तारीख को। ये कब होता है, एग्जिस्टेंट मतलब कि ड्यू हो गया है, पेबल है। ये जो है अक्रूइंग जो है ड्यू है लेकिन पेबल जो है आने वाली तारीख में, फ्यूचर में। उसी के साथ साथ ये जो है कंडीशनल भी हो सकता है कोई शर्त के साथ, या कोई कंटिंजेंट भी हो सकता है कोई चीज के होने पे। अब बहुत सारी चीजों को कोर्ट ने रिकॉग्नाइज किया है इस तरीके से कि यह एक्शनेबल क्लेम है या नहीं है, ठीक है। अब वो हम लोग देखेंगे, हमने लिस्ट तैयार कर दिया है, ये नोट्स में आपको मिल जाएगी। Following are considered to be actionable claims. Actionable claim क्या है, देखिए पहली चीज अनसिक्योर्ड मनी डेट, कोई भी आपका अनसिक्योर्ड मनी डेट जो भी हमने आपको इससे पहले बताया था, अगर वो सिक्योर होगा तो वो एक्शनेबल क्लेम नहीं बनेगा।
Claim to the beneficial interest in movable property not in possession of the claimant. Unsecured money debt को अब ये बता रहा है, a debt may be secured और unsecured. Security of the debt may be by way of mortgage of immovable property, hypothecation or pledge of movables. If there is no security of any immovable or movable, the debt is called as unsecured debt, जो भी हमने आपको बताया था। एग्जिस्टेंट डेट का क्या मतलब हुआ? If the debt has become due and is payable at present, जो भी हमने आपको बताया, it is called existent debt. देखिए प्रॉपर्टी जैसा कि आपको पता है कि मूवेबल भी होती है, इमूवेबल भी होती है, उसी तरीके से टेंजिबल भी होती है और इनटेंजिबल भी होती है। टेंजिबल प्रॉपर्टी उस प्रॉपर्टी को बोलते हैं जिसको आप छू सकते हैं, परसीव कर सकते हैं, ग्रैप्स कर सकते हैं, जैसे चेयर, कार, बाइक। तो अगर मान लीजिए कि इन चीजों को लेके कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आ, ये तो चीज सामने दिख रही है ना कि हाँ ये किसके कब्जे में है, ये तो समझ में आती है। लेकिन अगर कोई राइट है तो उसके लिए आप क्या करेंगे? आपका हमसे पैसे लेने का अधिकार है, कोई प्रॉपर्टी नहीं है, अधिकार है, हमने आपका किराया नहीं दिया, ये क्या है? अधिकार है, कहीं कुछ दिख नहीं रहा है ये, इसके लिए आप क्या करेंगे? आप एक्शन ही तो लेंगे भाई, कहीं कुछ दिख ही नहीं रहा है, इसके लिए ये तभी मौजूद होगी जब आप इसके लिए एक्शन लेंगे, जब आप कोर्ट में मूव करेंगे। ये अक्रूइंग डेप्ट होगी if the debt is due at present but it is payable in future, it is called accruing debt. ठीक है, इसको और आप डिटेल में हमारे नोट्स में पढ़ लीजिएगा, हमने आपको मेन सारी चीजें इसके अंदर क्लियर कर दिया है। The claimant must be to, must be to some movable property, such movable property must be in possession of another person, जो भी हमने आपको एक गाड़ी वाला एग्जाम्पल दिया था। It must be in the possession of the claimant, it must not be in the possession of the claimant होना चाहिए यहाँ पे। हम्म, देखिए, such movable property must be in possession of another person, वो मूवेबल प्रॉपर्टी है वो दूसरे व्यक्ति के कब्जे में होना चाहिए। जो कार का भी हमने आपके सामने एग्जाम्पल दिया कि उस कार में हमने आपको पैसा दे दिया, गाड़ी भी आपके पास, पैसा भी आपके पास, हमारे पास तो कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो ये होना चाहिए कि such movable property must be in possession of another person. जो इसमें ये लिखा हुआ है that it is must be in the possession of the claimant, ये गलत है, it must not be in the possession of the claimant. ठीक है, अगर हमारे पास वो प्रॉपर्टी होगी तो फिर तो वो सिक्योर हो गया ना, कि हमने आपको पैसा देके अगर गाड़ी खरीद लिया तब तो वो सिक्योर हो गया, तो एक्शनेबल क्लेम होगा नहीं। The beneficial interest और the right of possession of the claimant should be recognise in the civil code, जो भी हमने आपको बताया। देखिए, for example A sells car to B, car is in the garage of A, B is right to take possession of the car is actionable claim.
और ये भी देखिए, actionable claim is regarded as a property. अब ये जो एक्शनेबल क्लेम है इसको लीगल लाइन में, लीगल फील्ड में प्रॉपर्टी माना जाता है और इसको आप ट्रांसफर भी कर सकते हैं। ये एक्शनेबल क्लेम एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये आपकी कह सकते हैं कि इनटेंजिबल मूवेबल प्रॉपर्टी है। इनटेंजिबल मूवेबल प्रॉपर्टी, इनटेंजिबल जिसको आप छू नहीं सकते, इनटेंजिबल मूवेबल प्रॉपर्टी है और इसीलिए इसको आप ट्रांसफर कर सकते हैं। इसको एज अ प्रॉपर्टी माना गया है कि ये आपकी प्रॉपर्टी है एक्शनेबल क्लेम, इसको आप ट्रांसफर कर सकते हैं। इसके ट्रांसफर करने का प्रोसीजर है जो टीपीए के अंदर चैप्टर 8 के अंदर डिस्कस है, जो हम लोग आगे कवर करेंगे सेक्शन 130 से 137 के बीच में। अब देखिए इसके अंदर बहुत सारी चीजों को एक्शनेबल क्लेम माना गया है, किसको किसको नहीं। Claim for arrears of rent, अगर रेंट ड्यू हो गया, जैसे अभी हमने आपको एक एग्जांपल दिया, rent due to pay in future is also actionable claim. The benefits of a executory contract, right to get the division or share of a piece of a land received by a donor in a gift deed, a share in partnership, rights to get the benefit of annuity, insurance policy जो होती है, इंश्योरेंस पॉलिसी में पैसा लेना, अर्नेस्ट मनी लेना, और अगर मुस्लिम वुमेन जो है उसका जो राइट टू अनपेड डोअर है वो भी जो है एक्शनेबल क्लेम है। Right to get the proceed of the business, rights to get the amount of PF after retirement, Muslim women's claim for unpaid dower, claims or rights which are not actionable claim, right to get damages which is uncertain money under the law of torts or for the breach of the contract, claim to mesne profit is not actionable claim, a debt is actionable claim, एक debt actionable claim होती है, लेकिन अगर debt जो है which has been passed by a decree of a court is not an actionable claim, क्योंकि वो एक तरीके से सिक्योर हो गई, ठीक है। तो ये हम लोगों का इंटरप्रिटेशन क्लॉज का जो टॉपिक है इसके अंदर मैक्सिमम सारे टॉपिक्स कवर हो गए। अब एक टॉपिक इसके अंदर अब बचा है, वो है नोटिस का। अब जल्द से जल्द हम नोटिस के टॉपिक को भी कवर कर देंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो क्लियर हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने मुझे Instagram, Facebook और Twitter पर फॉलो नहीं किया तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए। Instagram पे मेरी आईडी है najeebkhan11, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी।